बेटी को खरोज भी आये तो रूँ तडब जाती है, बहु का हाथ भी जल जाये तो माते पे शिकन तक नहीं आती है, कमी इनमे नहीं इनकी सोच में है, इन्हें बहु में बेटी नहीं नजर आती है। असी के साथ दूसरा कहेंगे कि कब तक ये रिवास चलता रहेगा, यूही जिस्मों से खिलवार चलता रहेगा, एक वहशी की हवस से कब तक पूरा परिवार चलता रहेगा। और एक दो लाइनर में मैं माबाब के बारे में कुछ कहना चाहूँगा, जो आजकल के यूद बहुत जादा कर रही है इस चीज़ को जिस चीज़ को मैं नहीं करना चाहिए। कि जिन्दगी में इतना पड़े, इतना पड़े की अदब भूल गए। जिन्दगी में इतना पड़े, इतना पड़े की अदब भूल गए। माबाप से किस लहजे में बात करनी थी, इस चीज़ का सबख भूल गए। एक जो कहना चाहूँगा मैं कि रिष्टे नाते हम क्यों न निभाएं। रिष्टे नाते हम क्यों न निभाएं। कोई तो हो जो हमसे बिनमतलब मिलने आए। मतलब निकल जाने के बाद, मतलब निकल जाने के बाद, वो हमारे दर्वाजे से तो गुजरे पर हमसे मिलने तक नहीं आए। दुनिया में बेशुमार खजाने गड़े हैं, लोगों की जिन्दगी में बड़े अफसाने पड़े हैं, जीना है तो जीओ किरदार के साथ, वरना मर जाने के तो बड़े फसाने पड़े हैं। जीओ किरदार के साथ, वरना मर जाने के तो बड़े फसाने पड़े हैं। और एक चाल लाइन से मैं पैसो के पर कुछ बोलना चाहूँगा, जिसकी जुबा नहीं वो सबसे ज्यादा बोलता है। जिसकी जुबा नहीं वो सबसे ज्यादा बोलता है, हर शक्स इसके पीछे दोड़ता है। ये आहिस्ता आहिस्ता अकड का नशाग बोलता है, हर किसी को बिखने को बोलता है, ये पैसा है जनाब, सर चड़ कर बोलता है। एक चाल लाइनर मैं महभबत बोलना चाहूँगा, बस उसके बादा प्री जंगा लूँगा। हर दफ़ा हर जंगा तेरा ही ख्याल आया, तुझसा कोई नहीं इस बात का खुमार आया, जिन्दगी में फिर से खुश्यों का गुजार आया, महभबत हुई है आप से इस बात का इस्टिहार आया। ठीक है मैं, थैंक यू सो मच।